आज कपड़ित होनी के लिए एक से पढ़कर एक एडवांस मशीने उपलब्ध हैं पर जब कपड़ों को सुखानी की बारी आती है तो मुसीवत हो जाती है और जो टंबलर क्लॉट ट्रायर्स होते हैं वो महंगे होनी के साथ साथ जगा भी काफी घेरते हैं जब आप किसी फ्लैट में रह रहे हो तो बारिश और सर्दी के मौसम में मुसीवत और भी बढ़ जाती है लेकिन अब चिंता मत कीजिए आपकी इस टेंशन को दूर करने के लिए क्लियर लाइन कंपनी लाई है एक बहतरीन प्रोड़क्ट जिसका नाम है इलेक्ट्रिक, अब बाहर चाहे जैसा भी मौसम हो आप घर के अंदर पिल्कुल थोड़ी सी जगा में इस इलेक्ट्रिक क्लॉट ड्रायर की मदद से अपने सब गीले कपड़ों को कुछे समय में सुखा सकते हैं इस बहतरीन क्लॉट ड्रायर को आप बड़ी ही आसानी से खुद ही असेंब इस इलेक्ट्रिक क्लॉट ड्रायर के साथ आपको मिलते हैं 13 एलुमिनियम पाइप्स, 6 ब्रैकेट्स, 1 कवर, 1 मोटर यूनिट, मोटर शेल्फ, 4 वील्स और 1 वाटर प्रोटेक्टिव मोटर कवर अब सबसे पहले दो एलुमिनियम के पाइप्स और दो ब्रैकेट्स ले दोनों पाइप्स को ब्रैकेट के दूसरे और चौथे स्लोट में फिट कर दें ये करते समय इस बात का ध्यान रखें कि ब्रैकेट्स के मुड़े हुए कोने नीचे की तरफ हो अब इन चारो कोनों में आपको दिये हुए वील्स को फिट करना है एक बात का यहां ख्याल रखें कि दो वील्स में ब्रेक क्लैंप्स लगे हुए हैं जिने आप अपनी सहूलियत के हिसाब से आगे या पीछे किनी भी दो स्लोट्स में फिट कर दें ताकि जब भी आप इस क्लोट ड्रायर को इस्तिमाल करें तो उसे स्थिर रखने में आपको कोई परिशानी ना हो इसके बाद चार और ऐल्मूनियम के पाइप्स लें और उन्हीं ध्यान से ब्रैकेट के उपर वाले स्लोट्स में फिट कर दें उसके बाद कवर को अनफोल्ड करें उसकी जिप खोल दें इस कवर के नीचे भी चार होल्स हैं उन्हें ध्यान से चारों अलमीनियम पाइप्स में स्लाइड कर दें ऐसा करने के बाद बिल्कुल आराम से उस कवर को नीचे सरका दें अब फिर दुबारा दो पाइप्स और दो ब्रैकेट्स लें और उन्हें पहले की तरह ही जोड़ दें अब इस फ्रेम को ध्यान से अलमीनियम पाइप के उपर फिट कर दें अब एक बार फिर चार पाइप्स को इसके उपर फिट कर दें बची हुई एक पाइप को प्रैकेट्स के बीच वाले स्लोट में फिट करें। और उस फ्रेम को भी ध्यान से चारों पाइप्स के उपर सेट कर दें। अब नीचे रखे हुए कवर को इस पूरे फ्रेम के उपर तक ले आएं। हर प्रैकेट में पाँच स्लोट्स हैं। अगर आप बीच वाले हिस्से में भी हैंगर पर टांग कर कपड़े सुखाना चाहते हैं, तो आप दो की जगा एक ही पाइप सेंटर के स्लोट में फिक्स कर सकते हैं। अब नीचे से उठा कर मोटर यूनिट को शेल्ट के उपर रखें और कवर के निचले हिस्से के सेंटर में दिये हुए होल को मोटर यूनिट की ग्रिल पर सरका दें। ये करने के बाद मोटर यूनिट कवर को मोटर यूनिट की ग्रिल के उपर लगा दें। ये करना इसलिए जरूरी है क्यूंकि जब गीले कपड़ों से पानी की बूंदें टपकेंगी, वो कहीं मोटर यूनिट में गिरके उसको खराब न कर दें इसलिए हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि टॉप उपर से जरूर फिट हो Finally, आपका Clear Line Electric Cloth Dryer पूरी तरह असेंबल हो गया है आईए, अब देखते हैं कि इसको इस्तिमाल कैसे करना है सबसे पहले मोटर का प्लग सॉकेट में डाल कर स्विच आउन कर दें जिसका मतलब है कि आपका Cloth Dryer अब इस्तिमाल करने के लिए तयार है इसके बाद कवर की जिप को खोलें और उसमें गीले कपडों को टांग दें अगर आपको हैंगर्स में डाल कर कपड़े सुखाने हैं तो प्लास्टिक के हैंगर्स का ही उप्योग करें ताकि वो गरम ना हो अब कपड़े टांगने के बाद Cloth Dryer की जिप को बंद करते हैं आप इस Cloth Dryer को दो तरह से इस्तिमाल कर सकते हैं मोटर यूनिट के डाइल को राइट साइड या Clockwise घुमाने से आप टाइमर को 30 मिनट से लेकर 180 मिनट तक सेट कर सकते हैं जैसे ही ड्रायर का सेट टाइम खत्म होगा ये खुद बखुद बंद हो जाएगा दूसरा तरीका ये है कि ड्रायर को Left Side या Anti Clockwise घुमा दे अब ड्रायर तब तक चलता रहेगा जब तक आप उसको खुद बंद न कर दे इस तरह आप अपनी Electric Cloth Dryer को यूज कर सकते हैं और अपनी काम को आसान बना सकते हैं आपको कभी भी इसके इस्तिमाल को लेकर कोई मुश्किल आए तो आप हमें Contact कर सकते हैं